दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, कई बार हमारे घर में ऐसी परेशानियाँ होती हैं जो धन के कारण होती हैं। पैसों की तंगी के कारण हमारे घर में गृह कलेश होने लगता है, पति-पत्नी के बीच मतभेद होने लगता है, आपसी तनाव पैदा होने लगता है। यह सब धन की कमी के कारण होता है। ऐसे में स्वयं माँ लक्ष्मी ने बताया है कि आप अगर मेरी इस तरह से पूजा अर्चना करती हैं तो आपका घर मैं धन से भर दूंगी। आपके घर में कभी भी धन धान की कमी नहीं होगी। ऐसे में यदि आप भी माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो यह छोटे-छोटे से उपाय अवश्य ही करें। सबसे पहले तो एकादशी के दिन आप भगवान विष्णु को पीले वस्त्र और पीले फूल अर्पित करें, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जहाँ पर श्री हरि होते हैं वहाँ लक्ष्मी तो होती ही होती हैं, क्योंकि माँ लक्ष्मी उन्हीं के साथ निवास करती हैं। और शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का होता है। वैसे तो प्रतिदिन शाम को छः बजे से आठ बजे के बीच माँ लक्ष्मी धरती पर भ्रमण करती हैं और आपके घर में आमंत्रित होती हैं। यदि इस समय आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर लेते हैं तो आपके घर में कभी भी धन धान की कमी नहीं होगी, धन की कमी नहीं होगी। इसके लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना है। रोज़ शाम को छः बजे से आठ बजे के बीच आप माँ लक्ष्मी की प्रतिमा के सामने घी का दिया प्रज्वलित करें, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि हम सच्चे मन से माँ लक्ष्मी को जब भी पुकारते हैं वह हमारी मदद करने अवश्य ही आती हैं। हमारी कुछ छोटी-छोटी सी गलतियां होती हैं जिनके कारण माँ लक्ष्मी हमसे रुष्ट हो जाती हैं, इसलिए आप छोटी-छोटी बातों का विशेष कर ध्यान रखें। शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को अति प्रिय होता है। शुक्रवार के दिन सुबह के समय सफ़ेद वस्त्र पहने और माँ लक्ष्मी के सामने बैठकर श्री सूक्त का पाठ करें, उन्हें कमल का फूल अर्पित करें। जब भी किसी शुभ कार्य के लिए आप घर से निकलते हैं तो कुछ मीठा अवश्य ही खाएं। मीठे में आप दही खा सकते हैं, उसके बाद ही आप घर से निकलें। शुक्रवार के दिन लक्ष्मी जी के मंदिर में शंख, कौड़ी, कमल का फूल, मखाने, बताशे, खीर और गुलाब का इत्र अवश्य ही चढ़ाएं, जिससे माँ लक्ष्मी जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं। अगर आप अपने घर में लंबे समय तक सुख समृद्धि को बनाए रखना चाहते हैं तो आपको शनिवार की शाम को पीपल के पेड़ पर सरसों के तेल का दिया अवश्य ही लगाना चाहिए। सुबह के समय घर के मुख्य द्वार पर आप माँ लक्ष्मी को आमंत्रित करने के लिए रंगोली सजाएं और गंगा जल के साथ पूरे घर में छिड़काव करें।
और अपने घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ आप हल्दी से स्वास्तिक बनाएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा बाहर चली जाएगी और घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा। इससे परिवार में सुख समृद्धि बनी रहेगी। अगर आप धन की प्राप्ति करना चाहते हैं, धन से संबंधित कोई परेशानी आ रही है, तो शुक्ल पक्ष के किसी भी रविवार को या वीरवार को, गुरुवार को आप शुद्ध केसर का तिलक माथे पर लगाएं। इससे सभी परेशानियां खत्म हो जाती हैं। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु को समर्पित होता है और शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित होता है। गुरुवार के दिन अगर आप श्री हरि को प्रसन्न कर लेते हैं तो माँ लक्ष्मी तो स्वयं ही प्रसन्न हो जाएंगी। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे अवश्य बताइएगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी।